नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। गाइस आज के लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा 10 की विज्ञान की। और प्यारे बच्चों आज की टॉपिक में हम लोग चर्चा करेंगे विद्युत धारा से रिलेटेड जितने भी Numerical आपके यूपी बोर्ड में पूछे गए हैं अभी तक, उन सभी प्रश्नों का हम आज चर्चा करेंगे। प्यारे बच्चों यदि आप आज की क्लास देखते हैं तो इस क्लास से आपको ये आंकड़ा जरूर प्राप्त हो जाएगा कि यार बोर्ड में कैसा प्रश्न या कैसा Numerical विद्युत धारा से रिलेटेड पूछता है। प्यारे बच्चों I hope कि आज की लेक्चर आपको बहुत ज्यादा पसंद आने वाली है। अगर लेक्चर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ तो शेयर करना मत भूलिएगा। प्यारे बच्चों चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। स्क्रीन पे सबसे फर्स्ट सवाल आपको दिखाई पड़ रहा होगा और फर्स्ट सवाल की जो आकृति है प्यारे बच्चों वो अभी हम लोग बना लेंगे, तब बातें करेंगे। तो गाइज आपकी स्क्रीन पे सबसे पहला सवाल दिखाई पड़ रहा होगा और क्या कर रहा है, निम्न परिपथ में ए और बी बिंदुओं के बीच तुल्य प्रतिरोध क्या होगा। और ये 2019 में पूछा गया प्रश्न है प्यारे बच्चों, और आपके एग्जाम में एक नंबर का प्रश्न आया है। तो आइए हम देखते हैं कि आखिर ए और बी के बीच का जो प्रतिरोध होगा वो कितना होगा, तुल्य प्रतिरोध पूछा है। तो गाइस सबसे पहले अगर हम इनका नाम दे दें R1 नाम दें और इनका नाम R2 दे दें और इनका नाम R3 दे दें, तो हम देख पा रहे होंगे कि जो ये R1 और R2 है ये दोनों समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं। किस क्रम में जुड़े हुए हैं प्यारे बच्चों? समांतर क्रम में। आप कहोगे सर कैसे आपने जान लिया समांतर क्रम में जुड़ा है? जब इस बिंदु से जाने वाली इस करंट को, इस बिंदु से चलने वाली करंट को जाने के लिए एक से ज्यादा मार्ग उपलब्ध हो जाता है, एक से ज्यादा मार्ग उपलब्ध हो जाए तो समझ लेना कि वो समांतर क्रम होता है। प्यारे बच्चों मैंने आपको समांतर क्रम संयोजन समझाया भी है, तो आप वहां से देख सकते हैं। तो अब हम पहले इनका तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे, फिर जो इनका तुल्य प्रतिरोध आएगा वो इसके साथ श्रेणी क्रम में हो जाएगा। जब हम दोनों वायर को जोड़ देंगे तो वो एक वायर हो जाएगा, तो इनका तुल्य प्रतिरोध और ये ये दोनों श्रेणी क्रम में हो जाएंगे। तो मान लेते हैं प्यारे बच्चों इनका जो तुल्य प्रतिरोध है वो आर डैश है। क्या है? R dash. तो समांतर क्रम संयोजन में समांतर क्रम संयोजन का जो तुल्य प्रतिरोध होता है वो क्या होता है, पहले तो लिखेंगे, चूंकि R1 व R2 किस क्रम में है भैया, समांतर क्रम में है। किस क्रम में है? समांतर क्रम में है। अब बताओ जब ये समांतर क्रम में है तो आप बता दो, जब समांतर क्रम में है तो तुल्य प्रतिरोध होता है एक बटे आर डैश बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे क्या हो जाएगा are to. चलिए आर वन की वैल्यू रख देते हैं एक बटे एक प्लस एक बटे एक और एक बटे आर डैश। तो आप इसका मतलब है, कहने का मतलब है प्यारे बच्चों की जोड़ देंगे तो दो बटे एक आ जाएगा और यहां आ जाएगा एक बटे आर डैश। आपको आर डैश की वैल्यू चाहिए, न कि एक बटे आर डैश, तो ये ऊपर जाएगा तो ये नीचे आ जाएगा, तो आर डैश बराबर आ जाएगा एक बटे दो, यानी इनका जो तुल्य प्रतिरोध आया है वो एक बटे दो के बराबर आया। अब ध्यान से देखिए तो ये एक बटे दो और ये आर थ्री, आर डैश और आर थ्री, ये प्यारे बच्चों जो ये आर डैश है और आर थ्री ये श्रेणी क्रम में है। क्यों? क्योंकि ये दोनों मिलके एक वायर हो गए हैं प्यारे बच्चों। यानी अगर हम इसका डायग्राम फिर से बनाना चाहे तो ऐसे बार बार डायग्राम बनाया नहीं जाता गाइस, ध्यान से देखिएगा। ये ए हो गया क्योंकि सवाल तो काफी लंबी हो जाएगी। अब इन दोनों को आपने जोड़ दिया ना, तो इन दोनों का जो तुल्य प्रतिरोध पाया वो आपने आर डैश पाया और साथ में आर थ्री जुड़ी हुई थी। क्या जुड़ी हुई थी? आर थ्री जुड़ा हुआ था और ये बी है। अब बताओ ये आर डैश और आर थ्री किस क्रम में है? श्रेणी क्रम में है ना। आर डैश और आर थ्री किस क्रम में है भैया? श्रेणी क्रम में। तो श्रेणी क्रम में संयोजन का फार्मूला होता है, मान लेते हैं अब इनका जो तुल्य प्रतिरोध है वो मान लेते हैं प्यारे बच्चों आर है। तुल्य प्रतिरोध क्या है? आर है। तो आर बराबर हो जाएगा R one plus R two, तो आर वन के स्थान पे आर डैश है और are to के स्थान पे आर थ्री है। अब आर डैश की वैल्यू रख देते हैं एक बटे दो और आर थ्री की वैल्यू जीरो दशमलव पांच है। अगर हम करते क्या है प्यारे बच्चों कि इनको भाग देंगे तो ये जीरो दशमलव पांच आएगा, ये भी जीरो दशमलव पांच, जोड़ देंगे तो आर का मान एक ओम आ जाएगा। कितना आ जाएगा? एक ओम। तो आप प्यारे बच्चों आपका जो ये पहला प्रश्न था उसका जो जवाब है वो एक ओम आया है। इस प्रकार आपका फर्स्ट नंबर सवाल कंप्लीट होता है। अब हम बातें करेंगे सेकंड नंबर प्रश्न की, और जो सेकंड नंबर प्रश्न है वो इस समय आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा, आप वहां से सवाल को पढ़िएगा और चलिए हम लोग देखते हैं कि क्या कह रहा है। सेकंड नंबर प्रश्न प्यारे बच्चों 2014 में पूछा गया है और क्या कह रहा है कि R1 व R2 दो प्रतिरोधक तार, R1 व R2 दो प्रतिरोधक तार समांतर क्रम में जोड़े गए हैं तो इनका तुल्य प्रतिरोध क्या होगा। तो आइए हम आराम से देख लेते हैं प्यारे बच्चों। जो दूसरा प्रश्न है क्या कर रहा है, R1 व R2, R1 व R2 समांतर क्रम में जोड़े गए हैं। किस क्रम में जोड़े गए हैं भैया? समांतर क्रम में जोड़े गए हैं। तो समांतर क्रम में जब जोड़े गए हैं तो इनका तुल्य प्रतिरोध क्या होगा? तो मान लेते हैं, माना तुल्य प्रतिरोध क्या है प्यारे बच्चों, आर है। तो समांतर क्रम संयोजन का फार्मूला होता है एक बटे आर बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे are to. अब देखिए आर वन के स्थान पे भी आर वन है, are to के स्थान पे are to है, तो बदलने की कोई जरूरत ही नहीं है। अब प्यारे बच्चों अगर हम इनको हल करेंगे तो बताओ आर वन और are to का लसा ले तो आर वन are to ही आएगा, Are to का गुणा एक से कर देंगे तो are to आ जाएगा और आर वन का गुणा एक से कर देंगे तो आर वन आ जाएगा। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हो रही है प्यारे बच्चों? अब हम यहां से अगर देखें तो आर को ऊपर लेके जाएंगे तो आर ऊपर जाएगा तो ये भी ऊपर जाएगा, तो R one into R two और पूरे के बटे क्या आ जाएगा, आर वन प्लस क्या आ जाएगा, are to. तो जो तुल्य प्रतिरोध का फार्मूला आएगा वो ये प्राप्त हो जाएगा। समान यानी दो प्रतिरोधों को जब समांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो तुल्य प्रतिरोध होता है R one into R two बटे R one plus R two. इस प्रकार आपका दूसरा नंबर प्रश्न भी क्या होता है, कंप्लीट होता है। तो गाइस उम्मीद है कि आपको पहला और दूसरा सवाल समझ में भी आया होगा। अगर अभी तक आपने सेशन को दोस्तों के साथ शेयर नहीं किया तो एक बार शेयर जबरदस्त कीजिएगा प्यारे बच्चों, क्योंकि आज की सेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है प्यारे बच्चों। अब हम बात करेंगे प्रश्न नंबर तीन का, वो भी आपको इस समय स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा। आखिर क्या कह रहा है प्रश्न नंबर तीन, देखिए ध्यान से देखिएगा। प्रश्न नंबर तीन कह रहा है कि चार ओम के चार प्रतिरोधक को एक दूसरे के साथ समांतर क्रम में जोड़े गए हैं तो तुल्य प्रतिरोध क्या होगा। 2017 और 13, 2017 और 13 दो साल पूछा गया। क्या करा, चार ओम के चार प्रतिरोधक को समांतर क्रम में जोड़ा गया है। आइए तीसरे प्रश्न को देखते हैं। अगर हम डायग्राम की बात करें तो चार एक प्रति, एक प्रतिरोध आपका ये हो गया प्यारे बच्चों, फिर उसके बाद ये कोई आपका दूसरा प्रतिरोध हो जाए, फिर उसके बाद ये कोई आपका क्या हो जाए, तीसरा प्रतिरोध हो जाए, और ये कोई आपका क्या हो जाए, चौथा प्रतिरोध। और ये चारों जो प्रतिरोध है ये किस क्रम में जुड़े हैं प्यारे बच्चों, समांतर क्रम में जुड़े हैं। किस क्रम में जुड़े हुए हैं, समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं। अर्थात ये आर वन का भी वैल्यू चार ओम है, are to की भी वैल्यू चार ओम है, आर थ्री की भी वैल्यू कितनी है, चार ओम है, आर फोर की वैल्यू भी कितना है, चार ओम है प्यारे बच्चों। और ये किस क्रम में जुड़े हैं, समांतर क्रम में जुड़े हैं। किस क्रम में जुड़े हैं, समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं। तो पूछ रहा है कि तुल्य प्रतिरोध क्या होगा। तो प्यारे बच्चों अगर हम मान ले तुल्य प्रतिरोध, इनका जो तुल्य प्रतिरोध है वो कितना मान लेते हैं भैया, आर मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, आर मान लेते हैं। तो समांतर क्रम संयोजन का तुल्य प्रतिरोध का फार्मूला होता है ये दो प्रतिरोधों के लिए। अगर चार के लिए चार प्रतिरोधों की बात होगी तो आर थ्री और आर फोर जुड़ जाएंगे। तो आइए तुल्य प्रतिरोध की बात कर लेते हैं प्यारे बच्चों। तो ध्यान से देखना, एक बटे आर बराबर क्या होगा, एक बटे आर वन ये पहले के लिए, फिर एक बटे are to दूसरे के लिए, एक बटे आर थ्री तीसरे के लिए, और एक बटे आर फोर किसके लिए, चौथे के लिए। केवल वैल्यू रखते हैं। तो प्यारे बच्चों सबकी वैल्यू चार चार ही है, तो एक बटे चार प्लस एक बटे चार प्लस एक बटे चार प्लस एक बटे चार। अब बोलो कि हर बराबर है तो अंश जुड़ जाएगा, एक दो तीन एक चार।
तो चार बटे कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा, एक बटे आर, ये कैंसिल हो जाएगा तो आर का मान आ जाएगा एक ओम। तो प्यारे बच्चों जो तुल्य प्रतिरोध आया वो एक ओम के बराबर आया है, अर्थात चार प्रतिरोधों को समांतर क्रम जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध किसके बराबर आता है, एक ओम के बराबर आता है। तो प्यारे बच्चों आपका पहला, दूसरा और तीसरा सवाल कंप्लीट हो गया। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा। उम्मीद है कि आपको मजा भी आ रहा होगा, आपको समझ में भी आ रहा होगा प्यारे बच्चों। तो चलिए, तो गाइज आपका जो चौथा नंबर प्रश्न है वो 2014 में पूछा गया है और क्या करा, निम्न परिपथ में धारा आई का मान ज्ञात करो। ये जो धारा आई प्रवाहित हो रहा है इसका मान आपको बताना है प्यारे बच्चों। बहुत ही बढ़िया और जबरदस्त सवाल है। अब हम बात करें, यदि किसी भी परिपथ में प्रवाहित जो धारा होती है वो ओम के नियम से होता है विभव अपान प्रतिरोध, अर्थात हम कह सकते हैं प्यारे बच्चों विभव और प्रतिरोध के अनुपात को हम करंट कहते हैं ओम के नियम से। अब वोल्टेज तो आपको दिया है परंतु प्रतिरोध नहीं दिया है, प्रतिरोध आपका बटा हुआ है। अब ध्यान से अगर देखो तो जब धारा यहां से गई यहां, तो इसको यहां से यहां इस बिंदु तक जाने के लिए दो मार्ग उपलब्ध हैं, एक दो। तो जब दो मार्ग उपलब्ध हो गए तो कौन सा संयोजन हो गया, समांतर क्रम संयोजन हो गए। तो ये अगर हम मान ले आर वन हो गया और ये हो गया are to, कि भाई ये बताओ पहले आप समांतर क्रम संयोजन पहचान पाते हो ना प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि आपने अगर क्लास लिया होगा तो आप समांतर क्रम संयोजन आसानी से पहचान सकते हो, क्योंकि मैंने वहां एकदम आसान तरीका बताया समझ पहचानने का। अब क्या होता है कि जब ये समांतर क्रम संयोजन है तो तुल्य प्रतिरोध की जरूरत पड़ेगी ना, तो तुल्य प्रतिरोध हम मान लेते आर, इनका जो तुल्य प्रतिरोध है आर मान लेते, तो लिखेंगे चूंकि आर वन व are to किस क्रम में है भैया, समांतर क्रम में है। किस क्रम में है, समांतर क्रम में है। अब जब आर वन are to समांतर क्रम में है तो तुल्य प्रतिरोध हो जाएगा एक बटे आर बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे are to. चलिए आर वन की वैल्यू रख देते हैं एक बटे दो और इसकी भी वैल्यू एक बटे दो, एक बटे दो एक बटे हल करेंगे तो मिला जुला के एक आ जाएगा। अर्थात प्यारे बच्चों आर की वैल्यू जो आएगी वो एक ओम आएगी। कि, किसके बराबर आएगी, एक ओम के बराबर। अब मुझे करंट ज्ञात करना है ना, तो परिपथ में प्रवाहित धारा ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है प्यारे बच्चों, परिपथ में प्रवाहित धारा का मान। तो परिपथ में प्रवाहित धारा, क्या प्यारे बच्चों, प्रवाहित धारा, तो I equal to होता है V बटे आर। अब देखो V कितनी है, दो वोल्ट है, कितना है, दो है, और R की वैल्यू आपने कितना निकालो है, एक है, तो I की वैल्यू दो एम्पियर आएगी। इस प्रकार प्यारे बच्चों आपका ये भी प्यारा सा नन्हा सा मुन्ना सा सवाल कंप्लीट हो जाता है। अब हम बात करेंगे पांचवें प्रश्न की। कौन सी बात करेंगे, पांचवें प्रश्न का। तो पांचवा प्रश्न आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा, आप वहां से सवाल को देखिएगा आखिर क्या कर रहा है प्यारे बच्चों। ध्यान से 2013 और 2012, 2012 और 13 लगातार दो बार ये पूछा गया प्रश्न है और बहुत ही बेहतरीन है। क्या कर रहा है, कि प्रत्येक चार ओम प्रतिरोध वाले, प्रत्येक चार ओम प्रतिरोध वाले एन चालक तारों को समांतर क्रम में जोड़ा गया है, तो तुल्य प्रतिरोध क्या होगा। मतलब प्यारे बच्चों आपको चार ओम प्रतिरोधक वाले, चार ओम प्रतिरोधक वाले तारों को एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चार बार नहीं, पांच बार नहीं, कितनी बार जोड़ना, एन बार जोड़ना है, तो बताओ तुल्य प्रतिरोध क्या होगा। तो आइए हम मान लेते हैं प्यारे बच्चों चार ओम, चार ओम प्रतिरोध वाले, प्रतिरोध वाले तारों को यन बार, यन बार जोड़ने पर, यन बार जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध, क्या प्यारे बच्चों, तुल्य प्रतिरोध। अब आप बताओ तुल्य प्रतिरोध का फार्मूला क्या होता है भैया? तुल्य प्रतिरोध का फार्मूला होता है एक बटे आर बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus एक बटे R three plus dot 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 कितना एन बार। एन बार कहा ना जोड़ने के लिए, एक बार, दो बार, तीन बार थोड़ी कहा है वो। चलिए अब आप ध्यान से देखिए, अगर मैं आपसे बात करूं यहां पर आर वन की भी वैल्यू कितनी है, चार है, are to की भी वैल्यू कितनी है, चार है, आर थ्री की भी वैल्यू कितनी है, चार है, और डॉट डॉट कितना एन। अब आप सोचिए एक बटे चार होता, एक एक जोड़ के दो, दो एक तीन, तीन एक चार, चार एक पांच, कितनी बार है, एन बार है ना प्यारे बच्चों, तो क्या आ जाएगा, एन बटे चार आ जाएगा, ये आ जाएगा एक बटे आर. मुझे एक बटे आर की वैल्यू नहीं चाहिए, मुझे आर की वैल्यू चाहिए, तो आर ऊपर जाएगा तो एन नीचे आएगा, चार ऊपर चला जाएगा, तो भाई आर बराबर आ जाएगा चार बटे कितना एन। तो जो तुल्य प्रतिरोध आता है प्यारे बच्चों वो किसके बराबर आया है, चार बटे एन के। इस प्रकार आपका पांचवा सवाल भी क्या होता है, कंप्लीट होता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। अब हम बातें करेंगे प्रश्न नंबर छह का। प्रश्न नंबर छह क्या करा है दोस्तों, ये 2011 में पूछा गया और कितने नंबर का है भैया, दो नंबर का पूछा गया। प्यारे बच्चों ध्यान से देखना, एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है, एक कूलाम आवेश में। चलिए छठे प्रश्न की बात हम यहीं पर कर ले रहे हैं, आपको प्रश्न ऊपर दिखाई पड़ रहा होगा। पूछ रहा है कि एक कूलाम आवेश में कितने इलेक्ट्रॉनों की कितनी संख्या होगी। मतलब भैया क्यू की वैल्यू दे दिए हैं, क्यू की वैल्यू एक कूलाम है, कहा ना एक कूलाम आवेश मतलब क्यू की वैल्यू एक कूलाम है। पूछ रहा कितने इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी, मतलब इलेक्ट्रॉनों की संख्या को हम एन से व्यक्त करते हैं ना, ये वाला फार्मूला हमने बताया था क्यू बराबर एन ई, ये वाले फार्मूले से ना। अब ई की वैल्यू होती है एक दशमलव छह गुणित दस घाते माइनस उन्नीस कुलाम। चलिए अब हमको यन ज्ञात करना है, तो यन ज्ञात करने के लिए ई को उठा के इधर यहाँ फेंक देते हैं, तो ई जो है इधर आ जाते हैं भाग में, यानी यन बराबर आ जाता है क्यू बटे ई, तो यन बराबर आ जाएगा क्यू बटे ई। चलिए क्यू की वैल्यू रखते हैं एक है और ई की वैल्यू एक दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस उन्नीस है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये पॉइंट कटाएंगे प्यारे बच्चों तो ऊपर दस लग जाएगा, तो एन की वैल्यू आएगी दस बटे सोलह और गुणे ये जो माइनस उन्नीस है इस माइनस उन्नीस को ऊपर लेके जाएंगे तो प्लस उन्नीस हो जाएगा प्यारे बच्चों। क्या इतनी बात क्लियर हुई? अब हम इसमें भाग देंगे, इनमें क्या करते हैं भाग देते हैं, जैसे दो पंचे दस, दो अट्ठे कितना हो जाएगा सोलह। अब देखिए भाग देंगे तो भाग देंगे ना प्यारे बच्चों तो जीरो दशमलव छह दो पांच आएगा, जीरो दशमलव छह दो पांच, तो n की वैल्यू आएगी जीरो दशमलव छह दो पांच गुणित दस घाते उन्नीस। ठीक, अब इस पॉइंट को एक अंक आगे लेके जाएंगे तो यहां से पावर एक को माइनस हो जाएगा, तो छह दशमलव दो पांच गुणित दस उन्नीस में से एक को कम हो जाएगा अट्ठारह हो जाएगा, यानी कितने इलेक्ट्रॉन होंगे प्यारे बच्चों छह दशमलव दो पांच गुणे दस घाते अट्ठारह। डायरेक्टली इतना समझ लो कि एक कुलाम आवेश में छह दशमलव दो पांच गुणे दस घाते इलेक्ट दस घाते अट्ठारह इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो आप एक बार इसका हम जो लो, हम लोग आंसर जरूर मिला लेते हैं प्यारे बच्चों कि क्या हम लोग का जो भाग था वो सही आया, बिल्कुल सही है प्यारे बच्चों। तो इतने इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो आप इन सबका एक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो। मैं बगल हो जा रहा हूं प्यारे बच्चों, फिर हम बातें करेंगे आगे प्रश्न की, आगे और ही महत्वपूर्ण आने वाले हैं प्रतिरोधों के संयोजन पे सात सात नंबर के जो सवाल हैं प्यारे बच्चों, आज हम उनको भी समाधान कराएंगे, तो अंत तक बने जरूर रहिएगा। सतवां सवाल आपको स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा, क्या कर रहा है, 2014 में ये क्वेश्चन पूछा गया है दो नंबर के मार्क में। किसी चालक का कुल आवेश आठ गुणे दस घाते माइनस उन्नीस कुलाम है जो कि ऋणात्मक है, यानी पहले से बोल दिया है प्यारे बच्चों कि ऋणात्मक है। इस, इस बात को ध्यान दीजिएगा कि ये सातवां नंबर प्रश्न है और ये मान लेते हैं कि ये कोई क्या था, चालक था, ये कोई क्या था, चालक था, परंतु ये चालक तो है परंतु कैसा है, ऋणात्मक है। क्या है प्यारे बच्चों, ऋणात्मक है। अभी इस बात को हम लोग समझेंगे। आगे क्या करा है भैया कि इसमें कितने आवेश हैं, आठ गुणे दस घाते माइनस उन्नीस कुलाम आवेश हैं। साथ में पूछा कितने इलेक्ट्रॉनों की अधिकता है, यानी यन पूछा है प्यारे बच्चों, ध्यान से समझना।
यन पूछा है, यन यानी इस चालक में कितने इलेक्ट्रॉन अधिक हो गए जो कि ये चालक ऋणात्मक हो गया। तो प्यारे बच्चों ये ऋणात्मक होने का मतलब होता है कि इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ जाती है और धनात्मक होने का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या हो जाती है, घट जाती है ना, ये हमने बताया था प्यारे बच्चों। तो आइए ध्यान से देखते हैं, अब हम यन ज्ञात करेंगे। तो हमारे पास एन की वैल्यू, एन का फार्मूला होता है क्यू अपान ई, क्यू की वैल्यू दिए हैं आठ गुणे दस घाते माइनस उन्नीस और ई की मान होता है एक दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस उन्नीस। अब बताओ ये पॉइंट जो लगा है इसे काटेंगे तो यहाँ ऊपर एक को जीरो लग जाएगा, माइनस उन्नीस से माइनस उन्नीस की विदाई हो जाएगी, अस्सी बटे कितना बचेगा सोलह, डिवाइड करेंगे तो पांच आ जाएगा। यानी प्यारे बच्चों कितने इलेक्ट्रॉन अधिक थे, चालक पर पांच इलेक्ट्रॉन अधिक थे, इसलिए चालक क्या था, ऋणावेश था। कितने इलेक्ट्रॉनों की अधिकता थी, पांच इलेक्ट्रॉनों की अधिकता थी। कितने इलेक्ट्रॉनों की अधिकता थी, पांच इलेक्ट्रॉनों की अधिकता। समझे आप प्यारे बच्चों, आप ये प्रश्न समझे, पांच इलेक्ट्रॉनों की क्या थी, अधिकता थी। उम्मीद है कि आपको ये सवाल जरूर समझ में आया होगा। अब हम बात करते हैं आठवें नंबर प्रश्न का, जो कि आपको स्क्रीन पे आठवां नंबर प्रश्न दिखाई पड़ रहा होगा। आखिर क्या करा, ये हम लोग देखते हैं। आठवां नंबर प्यारे बच्चों 2019 और 2016 यानी दो बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। क्या करा, किसी विद्युत बल्ब से, किसी विद्युत बल्ब से तंतु से, यानी किसी विद्युत बल्ब के तंतु से 0.5 एम्पियर की विद्युत धारा 10 मिनट के लिए प्रवाहित होती है। यानी प्यारे बच्चों यहां पर I की वैल्यू आपको दिया है 0.5 एम्पियर और कितने मिनट के लिए प्रवाहित होती है, T का मान दिया है 10 मिनट। ध्यान से समझिएगा। आगे कह रहा है विद्युत परिपथ में प्रवाहित आवेश का परिमाण ज्ञात करना है, मतलब जो विद्युत परिपथ है उसमें कितना आवेश प्रवाहित होगा 10 मिनट में, ये बताना। आप ऐसे समझ लो ना कि ये कोई परिपथ हो गया, ये कोई परिपथ हो गई और यहां से लेके यहां तक इसमें धारा प्रवाहित हो रही आई, आई की वैल्यू कितनी है 0.5 एम्पियर, ये 10 मिनट तक प्रवाहित होती, कितने मिनट तक, 10 मिनट तक। तो बताओ 10 मिनट में इस तार के एक सिरे से दूसरे सिरे तक में कितने आवेश प्रवाहित हो गए, वही बताना है। तो भैया जब धारा दी हो तो Q बराबर क्या होता, I into T, ये वाला भी फार्मूला हम लोगों ने पढ़ा था, पढ़ा था ना, विद्युत धारा की परिभाषा से आवेश की प्रवाह दर को विद्युत धारा कहते हैं, वहीं से हमने ये फार्मूला लिया है। तो Q बराबर I into T हो गए। आइए ध्यान से देखते हैं।
अब हमारे पास जो ये टी है वो मिनट में है, इसके मात्रक को हम चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक मिनट बराबर 60 सेकंड होता है, तो 10 का गुणा 60 से कर देंगे तो ये आ जाएगा 600 सेकंड। क्या आ जाएगा, 600 सेकंड। टी का मान मिल गया। अब हमको Q ज्ञात करना है, Q बराबर होता है I into T. चलिए I का मान 0.5 और T का मान कितना है 600। पॉइंट कटाए तो बटे 10 लग गया, ये 0 से 0 कैंसिल, 60 पंचे 300। तो प्यारे बच्चों ये जो Q का मान आया है वो 300 कूलाम आया। कितना आया है, 300 कूलाम। इस प्रकार आपका आठवां सवाल कंप्लीट होता है, अर्थात 10 मिनट में 300 कूलाम आवेश प्रवाहित होंगे। अब हम बातें करते हैं प्रश्न नंबर 9 का, जो कि 2016 में पूछा गया है। प्यारे बच्चों क्या कर रहा है, ध्यान से देखिएगा, बिंदु ए से बिंदु बी की ओर, मतलब अगर नौवां प्रश्न पढ़ रहे हैं और साथ साथ में हम लोग थोड़ा सा एक डायग्राम बना लेते हैं। बिंदु ए से बी की ओर 10 घाते 8 इलेक्ट्रॉन, 10 घाते 8 इलेक्ट्रॉन, ये मान लेते हैं इलेक्ट्रॉन है और जिसकी वैल्यू कितनी है 10 घाते 8 है। 10 घाते 8 इलेक्ट्रॉन 10 घाते माइनस चार सेकेंड में प्रवाहित होते हैं, मतलब जो है टी का मान 10 घाते माइनस चार सेकेंड दिया है। यानी आप समझे ये जो इलेक्ट्रॉन बाबू है ना वो ए से बी तक जाने में 10 घाते माइनस चार सेकेंड का समय लगा देते हैं। आगे करा है तो कितनी विद्युत धारा किस दिशा में प्रवाहित होगी, कितनी विद्युत धारा किस दिशा में प्रवाहित होगी, केवल यही बताना है प्यारे बच्चों, कितनी विद्युत धारा। तो ध्यान देना कि इलेक्ट्रॉन ए से बी की तरफ जा रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन जिस दिशा में जाते हैं उसके विपरीत दिशा में धारा प्रवाहित होती है। इलेक्ट्रॉन भैया ए से बी की ओर जा रहे हैं तो विद्युत धारा जो होगी वो बी से ए की ओर होगी, बी से ए की ओर होगी। क्या इतनी बात क्लियर हुई? एक प्रश्न का जवाब मिल गया। अब कितना विद्युत धारा प्रवाहित होगा उसे हम ज्ञात करेंगे। तो विद्युत धारा I equal to होता है Q अपान टी। क्या आपको Q का मान कहीं दिया है? नहीं दिया है, तो Q को बदल देंगे यार, Q बराबर होता है एन ई बटे टी। चलो अब N का मान दिया है, कितने इलेक्ट्रॉन थे? 10 घाते 8 इलेक्ट्रॉन। बोले ना कि कितने इलेक्ट्रॉन है, 10 घाते 8 इलेक्ट्रॉन। तो 10 घाते 8 गुणे ई का मान तो हम जानते हैं 1.6 गुणे 10 घाते माइनस उन्नीस होता है। टी, टी का मान कितना है? 10 घाते माइनस चार। अब बताओ ये कटेगा ये कटेगा तो ऊपर पावर कितना बचेगा? माइनस पंद्रह बचेगा। पावर कितना बचेगा? 10 घाते माइनस पंद्रह। तो आइए ध्यान से देखते हैं, तो एक दशमलव छह गुणित दस घाते माइनस पंद्रह और ये गुणित दस घाते आठ, पंद्रह में से आठ घट जाएगा तो आ जाएगा कितना? दस घाते माइनस सात।
तो इतना मान आएगा, कितना, एक दशमलव छह गुणित दस घाते माइनस सात एम्पियर वैल्यू आएगी। ये रहा आपका प्रश्न नंबर नौ भी कंप्लीट हो गया। तो आप चाहो तो इन सभी प्रश्नों का एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, फिर हम बातें करेंगे आगे की प्रश्न को। तो गाइज आपको दसवां नंबर प्रश्न स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा। 2017 में ये क्वेश्चन पूछा गया, 2017 की बात है। क्या करा है कि एक वैद्युत चालक में 10 एम्पियर की धारा बह रही है, 10 एम्पियर की धारा बह रही है, तो सबसे पहले आपको दे दिया आई का मान 10 एम्पियर। चलिए आगे कह रहा है उसमें प्रति सेकंड, प्रति सेकंड की बात है तो टी की वैल्यू कितना है, एक सेकंड। कितना है प्यारे बच्चों, एक सेकंड है। बहने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्ञात करो। अब यन ज्ञात करना है प्यारे बच्चों। अब आपको पता है जब यन ज्ञात करना तो हमारे पास केवल एक इकलौता फार्मूला होता है, n equal to Q upon E, यही वाला होता है। तो आइए हम इसी के मदद से निकालेंगे। तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या n equal to होता है Q अपान E। आइए अब जो ये Q होता है, Q तो आपको कहीं नहीं दिया है, परंतु हम जानते हैं Q बराबर होता है I into T बटे क्या हो जाएगा, E हो जाएगा। अब I की वैल्यू आपको दिया है 10 और T का मान आपको एक दिया है और E का मान एक दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस उन्नीस होता है। अब अगर ये जो पॉइंट है ये पॉइंट घटा दें, ऊपर लग जाएगा जीरो और सौ बटे कितना हो जाएगा सोलह, और ये दस घाते माइनस उन्नीस ऊपर लेके चले जाएं तो पावर जो होता है वो प्लस में हो जाता है। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई? अब हम भाग देंगे तो सोलह छक्का छियानवे, फिर बचेगा चार, बचेगा चार दशमलव लगाओगे जीरो होगा, सोलह दूनी बत्तीस, मतलब छह दशमलव दो, लगभग छह दशमलव दो, फिर उसके बाद पांच भी आएगा, सब पूर्ण रूप से आपका कैंसिल भी हो जाएगा, तो गुणे दस घाते उन्नीस, यानी पूछ रहा था ना कि कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, तो छह दशमलव दो पांच गुणे दस घाते उन्नीस इलेक्ट्रॉन होंगे। इस प्रकार आपका दसवां नंबर प्रश्न भी क्या होता है, कंप्लीट होता है। देख लीजिए कितना प्यारा सा छोटा सा सवाल है। परंतु जब हम अब प्रश्न नंबर ग्यारह की जो बात करने वाले हैं प्यारे बच्चों, अगर बात कर लें ये मैक्सिमम मार्क आपका चार नंबर का पूछा गया है। कितने नंबर का? चार नंबर का, और 2015 में पूछा गया, मतलब अब अब आपका यहां से शुरुआत हो जाता है थोड़े से लेवल का, आपके लेवल की सवाल है। क्या कर रहा है, ध्यान से सुनना प्यारे बच्चों, एकदम मक्खन वाले भाषा में हम लोग इनकी बात करेंगे। एकदम किसी परिपथ में 10 एम्पियर की धारा 4 सेकंड तक प्रवाहित हो रही है। 10 एम्पियर की धारा मतलब आई की वैल्यू 10 एम्पियर है। कितना है? 10 एम्पियर। और कितने सेकंड के लिए प्रवाहित होती है भैया? 4 सेकंड के लिए। कितने सेकंड के लिए? 4 सेकंड के लिए प्रवाहित होती है। यदि परिपथ का प्रतिरोध मतलब आर आपका 10 ओम है, प्रतिरोध कितना है प्यारे बच्चों? 10 ओम है, तो ज्ञात कीजिए। सबसे पहला प्रश्न इसमें ज्ञात करना है परिपथ में प्रवाहित कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या यानी एन ज्ञात करना है, और सेकंड नंबर में ज्ञात करना है उत्पन्न ऊष्मा, उत्पन्न ऊष्मा ज्ञात करना है। उत्पन्न ऊष्मा आपको ज्ञात करना, इलेक्ट्रॉनों को प्रवाहित करने में जो ऊष्मा होगा वही आपको क्या करना है प्यारे बच्चों, ज्ञात करना है। तो आइए हम लोग इन दोनों सवाल को एकदम मक्खन वाले भाषा में लगाते हैं। भाई बताओ, किसी की बात आए इलेक्ट्रॉनों की संख्या निकालने के लिए हमारे पास एक ही इकलौता formula n equal to Q upon E, इसको छोड़कर कहीं भी इलेक्ट्रॉनों की संख्या आप निकाल नहीं पाओगे। ठीक, इसी के पास आइएगा। अब कहीं आपको Q दिखाई पड़ रहा है, नहीं दिखाई पड़ रहा, I और T दिखाई पड़ रहे हैं, तो हमको पता होना चाहिए कि Q बराबर होता है I into T बटे क्या E। अब वैल्यू रख दीजिए केवल, I की वैल्यू कितनी 10, T की वैल्यू कितनी 4, और E, E तो हमको पता है ना एक दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस उन्नीस। अब बताइए पॉइंट कटाए ऊपर जीरो लग गया तो आ गए 100, कितना आ गए प्यारे बच्चों 100 और बटे 16, और ये दस घाते माइनस उन्नीस ऊपर चले गए तो क्या हो गए प्लस दस घाते उन्नीस हो गए। कोई दिक्कत? चार के चार, चार चौके सोलह और चार से कटा दिए पच्चीस आ गया, तो भैया पच्चीस गुणे दस घाते उन्नीस आ गए। पॉइंट आपका इधर है, पॉइंट एक अंक आगे आएगा तो पावर प्लस हो जाएगा, तो दो दशमलव पांच गुणित उन्नीस में एक खो प्लस हो जाएगा बीस हो जाएगा। तो कितने इलेक्ट्रॉन है दो दशमलव पांच गुणे दस घाते बीस, या वहां पर भी आप आंसर छोड़ सकते थे पच्चीस गुणे दस घाते उन्नीस इलेक्ट्रॉन भी आपका सही आंसर था। ठीक प्यारे बच्चों, वो भी आपका आंसर सही है, आपका ये भी सही है, आपका ये भी सही है, चाहे जो आप आंसर मान सकते हैं प्यारे बच्चों। ठीक, अब, अब हम बात करते हैं उत्पन्न ऊष्मा की। किसकी बात करते हैं? उत्पन्न ऊष्मा। तो प्यारे बच्चों ध्यान से देखना कि किसी भी इलेक्ट्रॉन को जब हम एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाते हैं तो ले जाने में जो कार्य होता है उसी कार्य के बराबर ऊष्मा भी उत्पन्न होती है, समझे? अगर मैं एक बार फिर से चर्चा करना चाह रहा हूं कि अगर मैं कहा कि इलेक्ट्रॉन को एक सिरे से दूसरे सिरे तक प्रवाहित करने में जो कार्य करनी पड़ती वो कार्य ही उष्मा के बराबर होगी। ठीक, तो उत्पन्न जो उष्मा है वो सेकेंड नंबर के लिए हमारे पास जो किया गया कार्य होता है वो W बराबर होता है V into Q। ठीक, अब V की वैल्यू कहीं नहीं दिया, कोई बात नहीं, हम जानते हैं ओम के नियम से V बराबर I into R होता है। अब I का मान आपको है 10, R का भी मान कितना है 10, और Q, Q का मान अभी आपने यहाँ रखा है, Q का मान होता है I into T, Q बराबर होता है I into T। चलिए रख देते हैं, तो 10 दहम्मा आ जाएंगे 100, I का मान कितना है प्यारे बच्चों 10 है, और T, T का मान कितना है 4 है, तो 10 100 दहम्मा कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, 100 दहम्मा 1000 चौके 4000, तो आ जाएंगे 4000 जूल उष्मा उत्पन्न होगी। कितना होगी, 4000 जूल के बराबर क्या हो जाएगी, उष्मा उत्पन्न हो जाएगी। इस प्रकार प्यारे बच्चों देख लीजिए 4 नंबर का प्रश्न कितना आसान भाषा में समाप्त होता है, आप देख सकते हैं। तो आप चाहो तो इनका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, फिर हम आगे की प्रश्न को कंटिन्यू करते हैं, प्रश्न नंबर 12 की बातें करेंगे। इस प्रश्न नंबर 12 क्या कर रहा है, निम्नलिखित वैद्युत परिपथ में ज्ञात कीजिए। सबसे पहला प्रतिरोध आर का मान ज्ञात करना है प्यारे बच्चों, प्रतिरोध आर का मान ज्ञात करना। यहां पर जो दिखाई पड़ रहा है ये देख रहे हो, ये जो आर है ना, इन्हीं की वैल्यू ज्ञात करनी है फर्स्ट पोर्शन में, यानी फर्स्ट प्रश्न में आर का मान क्वेश्चन मार्क है। और जो सेकेंड नंबर प्रश्न है प्यारे बच्चों वो है ए और बी के बीच का विभवांतर, ए और बी के बीच का विभवांतर मतलब वी ए बी ज्ञात करना। हम बिल्कुल आसान भाषा में ज्ञात करेंगे और ये 2017 में पूछा गया प्रश्न। आइए, अगर हमको आर ज्ञात करना है तो सोचिए यहां V का मान 1 वोल्ट दिया है प्यारे बच्चों, यहां पर V का मान 1 वोल्ट है, मान लेते हैं ये V का मान 1 है, मान क्या दिया है, और ये जो I है देखिए 1.5 एम्पियर है, I का मान 1.5 एम्पियर है। तो हम बात कर सकते हैं अगर प्रतिरोध R की मान ज्ञात करने के लिए बोला है पहला, तो प्रतिरोध R इक्वल टू हो जाएगा V बटे I। V का मान कितना है 1 है और I का मान 1.5 है। ठीक, अब ये हम पॉइंट काटेंगे तो ऊपर लग जाएगा 10। अब बताइए अगर हम इनको कटाएं तो 10 बटे कितना आ जाएगा 15, पांच दूनी 10, पांच तीन पंद्रह, यानी आर का मान आएगा प्यारे बच्चों दो बटे तीन, आर की वैल्यू दो बटे तीन आएगी। और उसी में सेकंड नंबर में पूछ रहा है ए और बी के बीच का विभवांतर, ए व बी के बीच का विभवांतर, बीच का विभवांतर। तो प्यारे बच्चों विभवांतर का जो फार्मूला है वो हो जाएगा वी ए बी बराबर आई इंटू are. अच्छा ये बताओ आई, आई का मान कितना है, एक दशमलव पांच, एक दशमलव पांच। अब आर, आर यहां आप ये मत सोचिएगा कि ये आर की बात कर रहा है, पूरे ए और बी के बीच में कुल प्रतिरोध कितना है, तो हम कह सकते हैं यहां आर तुल्य की बात कर रहा है। तो आर तुल्य निकालेंगे सबसे पहले। तो आर तुल्य निकाला कैसे जाएगा प्यारे बच्चों, ये देखिए आर तो कुल, आर कुल कर लेते हैं, आर कुल या तुल्य जो भी कहना है, जो भी आप चलिए तुल्य लिखे थे तो यही रहने दीजिए। तो तुल्य की बात करते तो देखो ये वाला, ये वाला और ये, ये भाई साहब आर वन हो जाए, ये आर है और ये हो जाए are to. तो बताओ ये तीनों श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं ना, तो लिख देंगे, क्या लिखेंगे, चूंकि R one R, R one R तथा are to किस क्रम में है, श्रेणी क्रम में, किस क्रम में है, श्रेणी क्रम में है। तो जो तुल्य होता है, आर तुल्य जो फार्मूला होता है वो होता है R one plus R two. तो are to के स्थान पे कौन है प्यारे बच्चों, आर डैश है, और plus R three, R three के स्थान पे are to है। तो सबकी वैल्यू रख दो, इनकी वैल्यू कितनी है, दो ओम है, आर डैश की वैल्यू are, are dash नहीं है बल्कि आर है। तो चलिए, तो आर की वैल्यू कितनी, दो बटे तीन है, और plus R two, R two की वैल्यू कितनी है, चार बटे एक। तो बटे एक कर लेते हैं, तो भैया तीन एक का लसप तीन आएगा, एक तिहाई तीन, तो दो तिहाई छह, तीन एक के तीन, तो ये दो आ जाएगा, एक तिहाई तीन, तो तीन चौके बारह, तो बारह छह अठारह दो बीस, तो बीस बटे कितना आ गया, तीन आ गए। ये आर तुल्य का मान आया है, किसका मान आया, आर तुल्य का मान। तो हम यहाँ रख सकते आर तुल्य का मान आ गया बीस बटे तीन, पॉइंट कटाओगे बटे दस लग जाएगा, यानी पंद्रह बटे दस गुणे बीस बटे तीन। अब बताओ तीन पचे पंद्रह और दस दूनी बीस, तो पांच दूनी दस, तो वी ए बी बराबर आ जाएगा दस वोल्ट, यानी ए और बी के बीच का जो विभवांतर है वो कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों, दस वोल्ट आ जाएगा। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर बारह भी क्या होता है, कंप्लीट होता है। आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। उम्मीद है कि आपको अभी तक किसी भी प्रश्न में कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। प्यारे बच्चों मैं अपनी तरह से पूर्ण पूर्ण प्रयास करता हूं कि आपको पूरे सवाल एकदम आसान भाषा में समझ में आए। यदि आप थ्योरी क्लास लिए होंगे तो आज की Numerical में आपको कहीं भी समस्याएं नहीं आ रही होंगी अभी तक।
और ना तो आगे समस्या आने वाली है बच्चों। तो अब हम बात करने वाले हैं तेरह नंबर प्रश्न की। आपको स्क्रीन पे तेरहवां नंबर प्रश्न दिखाई पड़ रहा होगा, क्या करा है कि निम्न विद्युत परिपथ में सेल का आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात करना है। निम्न विद्युत परिपथ में सेल का आंतरिक प्रतिरोध मतलब ये स्मॉल are की जो वैल्यू है ना वो फाइंड आउट करना है प्यारे बच्चों। और ये चार नंबर का पूछा गया यूपी बोर्ड में, ये चार नंबर का प्रश्न है, बहुत ही आसान सा सवाल है प्यारे बच्चों, और चार लाइन की सवाल नहीं, इस बात को ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले अगर मुझे ये आर ज्ञात करना है तो हमारे पास फार्मूला पता होना चाहिए। तो भाई फार्मूला होता आई बराबर वी बटे आर, तो यहाँ वी नहीं है बल्कि ई है तो ई हो जाएगा, और आर में ये आर और आंतरिक प्रतिरोध जुड़ जाएगा, आर प्लस क्या हो जाएगा आर, यानी हम इस फार्मूले का मदद लेंगे, इस फार्मूले की मदद से ये वाला सवाल लगाएंगे। क्यों हमने दो आर लगाया? क्योंकि यार एक आर ये हो जाएगा और एक आर ये, तो दो प्रतिरोध है ना, इसलिए हम लोग दो प्रतिरोध लगा दिए। अब आप सोच रहे होंगे कि सर जी आप इन दोनों को आपस में जोड़ दिए होते तो यार वो सेल का आंतरिक प्रतिरोध है और ये आपका बाह्य प्रतिरोध है, तो दोनों को हम कैसे जोड़ दें एक परिपथ में, दोनों को एक साथ परिपथ में थोड़ी जोड़ सकते हैं। तो चलिए अब यहां पर देखिए, इनका नाम अगर R1 रख दे, इनका नाम R2 रख दे, तो ये R1 और R2, R1 और R2 किस क्रम में है, समांतर क्रम में है। तो लिखेंगे चूंकि R1 व R2 समांतर क्रम में है, किस क्रम में है प्यारे बच्चों, समांतर क्रम में है, तो तुल्य प्रतिरोध पता होना चाहिए, तो तुल्य प्रतिरोध हो जाएगा एक बटे आर बराबर होगा एक बटे आर वन प्लस एक बटे are to. चलिए वैल्यू रखते हैं, आर वन की वैल्यू कितनी है, छह है, तो एक बटे छह प्लस एक बटे छह जोड़ देंगे तो दो बटे छह आ जाएगा, कैंसिल कर देंगे तो एक बटे तीन आ जाएगा। अब आर की वैल्यू चाहिए तो तीन ऊपर चला जाएगा भैया, आर की वैल्यू आ जाएगी तीन ओम। आर की वैल्यू आपने निकाल लिया। अब हमको क्या चाहिए भैया, मुझे चाहिए आर का मान। तो आर का मान निकालने के लिए हमारे पास ये फार्मूला है। तो ये फार्मूला क्या है, परिपथ में प्रवाहित धारा, परिपथ में प्रवाहित धारा, प्रवाहित धारा के लिए फार्मूला हो जाएगा I equal to E बटे आर प्लस स्मॉल are. तो चलिए आई का मान कितना, जीरो दशमलव पांच एम्पियर, और ई का मान, ई का मान कितना, दो, कैपिटल आर का मान तीन आपने निकाला है और स्मॉल are का मान पता नहीं, यही निकालना है, बटे दस कर देते हैं पॉइंट हटाकर। ठीक प्यारे बच्चों, पांच के पांच, पांच दूनी दस, यानी इधर एक बटे दो बचा है, उधर दो बटे तीन प्लस are बचा है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो तीन प्लस are का गुणा एक में करेंगे तो तीन प्लस are ही आएगा, और दो का गुणा दो से कर दें तो दो दूनी कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। ये तीन चला जाएगा उधर तो प्लस तीन बराबर उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो चार माइनस तीन आर इक्वल टू एक ओम। यानी प्यारे बच्चों सेल का जो आंतरिक प्रतिरोध है ना वो एक ओम आएगा। कितना आएगा, एक ओम आएगा। तो देखिए कितना आसान सा सवाल है प्यारे बच्चों, आप लोग छोड़ के मत आइएगा। केवल आपसे यही एक गुजारिश है कि Numerical छोड़ना नहीं है आपको।
ठीक, तो अब हम बातें करते हैं प्रश्न नंबर चौदह की, जो कि आपके स्क्रीन पे इस समय दिखाई पड़ रहा होगा। क्या कह रहा है? तो गाइस चौदह नंबर प्रश्न आपको स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा। और प्यारे बच्चों ये 2015 और 11 में पूछा गया और तीन नंबर का प्रश्न है। क्या कर रहा है? तीन प्रतिरोध हैं जिनमें प्रत्येक का मान दो ओम है। तीन प्रतिरोध हैं और जिनमें प्रत्येक का मान दो ओम है, इन्हें परिपथ में किस प्रकार जोड़ें कि तुल कुल प्रतिरोध तीन ओम हो जाए। मतलब कि हमको दो दो ओम का तीन प्रतिरोध है, अब हमको कैसे जोड़ें कि तुल्य प्रतिरोध कितना आ जाए, तीन ओम आ जाए प्यारे बच्चों। तो अब आप सोचो कि दो दो ओम के प्रतिरोध को जोड़कर मुझे तीन ओम लाना है, तो कैसे किया जाए? तीनों तीनों प्रतिरोधों को जोड़ना है। अगर मैं दो को श्रेणी में जोड़ दूं तो दो दो चार आ जाएंगे। अगर मैं दो को समांतर में जोड़ दूं तो दो प्रतिरोधों को समांतर क्रम में जोड़ोगे तो तुल्य प्रतिरोध एक आ जाएगा, और एक को श्रेणी में जोड़ दे तो तीन आ जाएगा। आ गया ना? तो बस ऐसे जुगाड़ सेटिंग करना है। अब ध्यान से देखो, आपके सवाल में बोला कि आपके पास तीन प्रतिरोध उपलब्ध है, एक आर वन है, एक are to है और एक आर थ्री है। ठीक, अब आप इनको चाहे जैसे जोड़ो, कुल प्रतिरोध जो आर है वो कितना हो जाना चाहिए, तीन ओम हो जाना चाहिए। यही प्रश्न का कंडीशन है, यानी कुल प्रतिरोध तीन ओम चाहिए, बस आप चाहे जैसे जोड़ो। तो बस हम लोगों ने जुगाड़ लगाया और सेटिंग की व्यवस्था किया, और हमने क्या किया कि जानते हैं, एक को भाई साहब बोले कि आप एक में एक को श्रेणी में जोड़ दीजिए और एक को क्या कर दीजिए, समांतर में जोड़ दीजिए। अब आप सोच रहे होंगे यार सर जी कैसे जान जाते, मैंने अभी बताया ना कि केवल आप सोचो, दिमाग को दौड़ाओ, और जितना दिमाग को दौड़ाएंगे उतना ही ज्यादा आपको समझ में आएगा। अब जान लो कि भैया हमने मान लिया ए और ये मान लेते हैं बी, ये आर वन मान लेते हैं, ये are to मान लेते हैं, और ये क्या मान लेते हैं, आर थ्री मान लेते हैं। मान लिए कि नहीं मान लिए, बोलो भाई, इतना माने। अब देखो जो ये are to और आर थ्री है वो समांतर क्रम में है, आर वन आपका किस क्रम में है, उनके साथ श्रेणी में है, अकेले श्रेणी में थोड़ी है। अब ध्यान से, तो इनका तुल्य प्रतिरोध हम मान ले आर आर डैश, इनका तुल्य प्रतिरोध क्या मान ले, आर डैश मान ले। तो लिखेंगे चूंकि are to व आर थ्री, are to व आर थ्री किस क्रम में है, समांतर क्रम में है। किस क्रम में है, समांतर क्रम में है। तो तुल्य प्रतिरोध होगा एक बटे आर डैश बराबर एक बटे are two plus एक बटे आर थ्री। Are to की वैल्यू कितनी है, are to की भी वैल्यू दो है और आर थ्री की भी वैल्यू दो है, तो इनको हल कर देते हैं तो दो बटे दो आ जाएगा, कैंसिल कर देंगे एक आ जाएगा, यानी आर डैश की वैल्यू आ गई एक ओम। आर डैश की वैल्यू कितनी आ गई, एक ओम आ गई। अब आप ध्यान से देखना, ये जो आर डैश है और ये आर वन, ये श्रेणी क्रम में है, चूंकि लिख देंगे आर डैश व आर वन किस क्रम में है, श्रेणी क्रम में है। किस क्रम में है प्यारे बच्चों, श्रेणी क्रम में है। और आपने पूरे परिपथ का जो कुल प्रतिरोध माना है वो आर है, तो श्रेणी क्रम का फॉर्मूला होता है आर वन आर वन और प्लस क्या हो जाएगा आर डैश। आर वन की वैल्यू कितनी है भैया, दो ओम है, और आर डैश की वैल्यू एक, तो कुल प्रतिरोध कितना आ गया तीन ओम। यानी आपको जो कुल प्राप्त करना था वो कुल कितना था, तीन ओम प्राप्त करना था। तो जवाब में पूछ रहा था प्यारे बच्चों कि आप इनको किस हिसाब से जोड़ते हैं कि कुल प्रतिरोध तीन हो जाए। तो भैया हम बता दे रहे हैं कि किन्हीं दो प्रतिरोधों को समांतर क्रम में जोड़ दिए और एक प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़कर परिपथ का कुल प्रतिरोध तीन ओम लाया जा सकता है। तो इस प्रकार तेरह और चौदह दोनों प्रश्न कंप्लीट होते हैं। उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा होगा और मजा भी आ रहा होगा आज की सेशन अटेंड करने से। प्यारे बच्चों, अभी तक आप अगर आप लोगों ने इस वीडियो को उन दोस्तों के पास शेयर नहीं किया होगा जो हाई स्कूल में इस बार एग्जाम देने वाले हैं, तो यार एक बार फिर एक बार इस सेशन को जबरदस्त सभी दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा और वीडियो लाइक करना भूल गए होंगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए गाइज, अब जो आपके स्क्रीन पे सवाल दिखाई पड़ रहा है वो प्रश्न नंबर पंद्रह है प्यारे बच्चों, और दो हज़ार सोलह में ये सात नंबर का प्रश्न पूछा गया, सात नंबर का ये प्रश्न पूछा गया प्यारे बच्चों, और एकदम आसान भाषा में सवाल समझिएगा। निम्नलिखित परिपथ में ज्ञात कीजिए सबसे पहला ए और बी के बीच तुल्य प्रतिरोध, ए और बी के बीच का तुल्य प्रतिरोध। तो फर्स्ट पोर्शन में ए व बी के बीच का तुल्य प्रतिरोध। चलिए, तो सबसे पहला पोर्शन है कि भाई आपको तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करना है, वो भी ज्ञात कर लेंगे। सेकेंड नंबर में पूछा है प्यारे बच्चों परिपथ में धारा, किसमें, परिपथ में धारा। तो भैया परिपथ में धारा मान लेते हैं आई, आई बराबर प्रश्न मार्क है। थर्ड नंबर में क्या है, थर्ड नंबर में आपसे कह रहा है प्यारे बच्चों तीन ओम, तीन ओम प्रतिरोध के, तीन ओम प्रतिरोध के सिरे पर विभवांतर, क्या प्यारे बच्चों, तीन ओम के सिरों पर विभवांतर, मतलब इस पे विभवांतर ज्ञात करना आपको, ठीक। एकदम आसान भाषा में सबसे अभी तक जितना मैंने सवाल बताया ना सबसे सरल सवाल है प्यारे बच्चों, सबसे सरल। आओ आराम से देखिए, सबसे पहले तो इनको जो गोला बनाए हम लोग ने इनको हटाते हैं। चलो भाई साहब नाम लिखते हैं सबका। भैया ये आर वन, ये are to, ये आर थ्री, ये आर फोर ना। अब ये चारों प्रतिरोध ही तो ए और बी के बीच का तुल्य प्रतिरोध होगा। अब देखना है कौन किस क्रम में है, तो देखो ये और ये धारा यहां से यहां तक आने में एक ही रास्ता आने के लिए है, अर्थात ये दोनों श्रेणी में है। परंतु जैसे यहां से जाती प्यारे बच्चों यहां दो रास्ते उपलब्ध हो गए, तो ये दोनों समांतर क्रम में हो गए। तो पहले समांतर क्रम को निपटा के श्रेणी क्रम में कर देते, अर्थात इन दोनों को जोड़कर श्रेणी क्रम में करते हैं। तो इनके तुल्य प्रतिरोध को मैं आर डैश मान ले रहा हूं, तो लिख रहा हूं भैया चलिए, चूंकि आर थ्री व आर फोर समांतर क्रम में है, किस क्रम में है प्यारे बच्चों? समांतर क्रम में। अब बताओ जब ये समांतर क्रम में है तो तुल्य प्रतिरोध होता है एक बटे आर डैश बराबर एक बटे आर थ्री प्लस एक बटे आर फोर। चलिए, तो इनकी वैल्यू है एक बटे दो प्लस एक बटे दो, जोड़ देंगे तो एक दो बटे दो आ जाएगा और कैंसिल कर दोगे प्यारे बच्चों तो एक ओम आ जाएगा। आप, आप समझिए कि ये दोनों मिलके एक ओम के बराबर हो गए, ये एक ओम। तो ये आर डैश, अब ध्यान से देखना, इनका तुल्य प्रतिरोध मैंने आर डैश नाम दे दिया, ये आर डैश और ये are to और ये आर वन तीनों श्रेणी क्रम में है जो कि ए और बी के मध्य आता है। तो अब फर्स्ट पोर्शन हम लिख रहे हैं ए व बी के मध्य तुल्य प्रतिरोध, तुल्य प्रतिरोध। तो तुल्य प्रतिरोध का फार्मूला क्या होता है भाई? आर इक्वल टू, श्रेणी क्रम में है ना, तो R one plus R two और प्लस आर डैश। तो आर वन की वैल्यू प्यारे बच्चों तीन, are to की वैल्यू कितनी एक और आर डैश की भी वैल्यू एक, तीन एक चार, चार एक पांच। तो कुल जो तुल्य प्रतिरोध आया वो कितना आया? पांच ohm. First portion complete. Second portion क्या करा? परिपथ में धारा। तो परिपथ में धारा होती है भैया आई, परिपथ में धारा I equal to होता है वी बटे आर। अब बताओ वी कितना है? छह, और आर कितना है प्यारे बच्चों? पांच। अब आप भाग दीजिए, तो भाग देंगे तो पांच के पांच आ जाएगा, एक दशमलव लगाएंगे, ठीक, जीरो उतारेंगे तो पांच दूनी दस आ जाएगा, मतलब एक दशमलव दो एम्पियर। तो आई का मान एक दशमलव दो एम्पियर आ गया सेकंड पोर्शन में। और प्यारे बच्चों थर्ड पोर्शन आपसे क्या करा कि तीन ओम प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर, मतलब इस सिरे पर, इस सिरे पर विभवांतर कितना होगा केवल इस पे, तो तीन ओम प्रतिरोधक सिरे पर विभवांतर, सिरे पर विभवांतर। तो भैया विभवांतर किसी पे निकालना हो, फार्मूला होता है V बराबर I into are. तो भैया कौन है यहाँ प्रतिरोध, कौन है? I into R one. I का मान एक दशमलव दो और आर वन की वैल्यू कितनी है? तीन है। तो गुणा कर दे तो तीन दशमलव छह वोल्ट, कितना हो जाएगा? तीन दशमलव छह वोल्ट। अब आप बताओ प्यारे बच्चों, देख सकते हैं कि सात नंबर का प्रश्न सात लाइन का नहीं है यार, गिन डालो, सात लाइन के सवाल नहीं है, छोड़ के आपको नहीं आना है, बस छोड़ के नहीं आना है। तो आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम बातें करते हैं आगे प्रश्न नंबर सोलह की।
तो गाइस 16 नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा प्यारे बच्चों, और बहुत ही बेहतरीन और जबरदस्त लाजवाब प्रश्न है, ध्यान से देखना। 2018 और 12 और 11 में यह प्रश्न पूछा गया है। दो विद्युत प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर उनका तुल्य प्रतिरोध 25 ओम आता है और समांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध 4 ओम आता है, तो प्रत्येक विद्युत प्रतिरोध का प्रतिरोध ज्ञात कीजिए प्यारे बच्चों। तो बहुत ही गजब और लाजवाब सवाल है, केवल केवल हमको समझना है बस प्यारे बच्चों, केवल समझना है। चलिए ध्यान से देखिए, मान लेते हैं, माना दो प्रतिरोध, दो प्रतिरोध ए व क्या है, बी है। जब हम इनको श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे, फर्स्ट श्रेणी क्रम में जोड़ने पर, किसमें भैया, श्रेणी क्रम में जोड़ने पर, अब जब श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो A plus B हो जाएगा, श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो A plus B हो जाएगा, और श्रेणी क्रम में जोड़ने पे तुल्य प्रतिरोध आया है 25 ओम। चलो समीकरण नंबर एक, समांतर क्रम में जोड़ दे तो समांतर क्रम में जोड़ने पर, समांतर क्रम में जोड़ने पर जो तुल्य प्रतिरोध होता है वो एक बटे आर के बराबर होता है। तो ध्यान दीजिएगा, तो समांतर क्रम में जोड़ने पर एक बटे आर बराबर होता है एक बटे आर वन प्लस एक बटे are to, ठीक। तो आर का मान चार ओम दिया, प्रश्न में कह रहा है ना तुल्य प्रतिरोध चार है, तो एक बटे चार, यहां एक बटे ए हो जाएगा और यहां एक बटे बी हो जाएगा। हल कर लेते हैं तो बी प्लस ए बटे आ जाएगा प्यारे बच्चों ए बी। कैसे, ए और बी का लसापा, बी का गुणा ए का गुणा, और यहां आ गया एक बटे चार। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो प्यारे बच्चों ए बी का गुणा हम इधर कर दें और चार का गुणा इधर कर दें तो हमको जरूर कुछ ना कुछ चीजें मिल जाएंगी। वो क्या मिल जाएंगी देखिए, तो ए बी बराबर आ जाएगा चार A plus B, cross multiply ना, ए बी बराबर आ गए चार ए प्लस बी। क्या इतनी बात आपको क्लियर हुई प्यारे बच्चों? अब हम बात करेंगे जरा सा, अब हम बात करेंगे ये समीकरण नंबर चाहो आप दो बना लो, कोई दिक्कत नहीं। अब हम जानते हैं, क्या हम जानते हैं, हम जानते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है ए प्लस बी का whole square minus four A B, यही होता है ना।
Minus four A B, A minus B का होल स्क्वायर बराबर होता है ए प्लस बी का whole square minus four B. ये सूत्र जानते हैं प्यारे बच्चों। तो बोलो ए प्लस बी का मान समीकरण एक से रख दें तो ए प्लस बी का मान हो जाएगा 25 का होल स्क्वायर माइनस चार। और प्यारे बच्चों ए बी का मान यहां है, देख लीजिए चार ए प्लस बी, चार, चार ए प्लस बी, तो ध्यान से देखना चार ए प्लस बी। एक बार मैं फिर से समझा रहा हूं, ये वाला चार यहां का है और ए बी में चार ए प्लस बी आया, किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए बस। अब बोलो 25 का वर्ग कर दोगे 625, चार चौके सोलह, और ए प्लस बी का मान 25 है प्यारे बच्चों, 25। चलिए गुणा कर देते हैं, 625, सोलह पंचे अस्सी, सोलह दूनी बत्तीस और बत्तीस आठ चालीस, तो घटा देंगे तो 225 आ जाएंगे। कितना आ जाएगा 225। ये a minus B का होल स्क्वायर आया है। इधर से अगर हम होल स्क्वायर हटाएंगे प्यारे बच्चों तो उधर करनी लग जाएगा, तो a minus B बराबर आ जाएगा अंडर रूट में 225। अब बताओ इसका वर्गमूल निकाल दें तो इसका वर्गमूल निकालेंगे तो 15 आ जाएगा, समीकरण नंबर 2 3। अब आप देखो जैसे ही आपको ये वाला पद मिला समीकरण 1 और 3, अब आप विलोपन प्रतिस्थापन बज कितनी विधियां पढ़े हो, किसी भी एक विधि से आप एक मान निकाल लीजिए। चलिए तो विलोपन विधि अपना रहे हैं, तो समीकरण दो प्लस तीन, सॉरी एक प्लस तीन से, यानी समीकरण एक में अगर तीन को जोड़ दे तो बी वाला पद विलुप्त हो जाएगा ना। तो समीकरण एक क्या है आपका, ए प्लस बी बराबर कितना है 25, और समीकरण दो क्या है, ए माइनस बी बराबर 15। चलो जोड़ते हैं, तो ये प्लस करके ये भी प्लस चिन्ह नहीं बदलेगा, ध्यान देना, प्लस करते हुए चिन्ह नहीं बदलता। ए ए जोड़ के हो गया टू ए, ये कैंसिल हो जाएगा, पच्चीस और पंद्रह चालीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा चालीस, दो से कटाएंगे तो बीस आ जाएगा, यानी एक प्रतिरोध जो आएगा वो बीस ओम आएगा। ए की वैल्यू कितनी आ गई, बीस आ गई। अब अगर हम ए का मान समीकरण तीन में रख दे या समीकरण दो में, चाहे जिसमें रख लो आ जाएगा। समीकरण तीन से ए माइनस बी बराबर कितना पंद्रह, ए के स्थान पे कितना रखना है बीस और माइनस बी बराबर पंद्रह, ये प्लस बीस उधर जाएगा तो कितना हो जाएगा माइनस बीस, पंद्रह में से बीस घटाएंगे तो माइनस पांच आएगा और ये माइनस बी, माइनस माइनस से कैंसिल, तो बी बराबर आ गया पांच ओम। कितना आ गया प्यारे बच्चों पांच ओम। तो ए का मान बीस था और बी का मान कितना था पांच ओम था। अब आपको देखना है कि उत्तर आपका सही है गलत है, तो भाई यहां रख दो ए के स्थान पे बीस, बी के स्थान पे पांच, बीस पांच जोड़ोगे पच्चीस आएगा नहीं आएगा, बीस में से पांच घटाओगे पंद्रह आएगा नहीं आएगा। बोलो बात समझ में आई? तो अब छोड़ना नहीं है, चाहे अट्ठारह में पूछा, चाहे ग्यारह में पूछा, चाहे बारह में पूछा, चाहे आपके एग्जाम 2023 में पूछे, तो छोड़ना नहीं है प्यारे बच्चों। बस गाइस इस सेशन की, इस क्लास की लास्ट सवाल आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली प्यारे बच्चों, देख लो 20, 18, 14, 13 और कई बार ये प्रश्न पूछा गया है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखना। और 4 नंबर का ये प्रश्न है प्यारे बच्चों और बहुत ही सरल सवाल है, लास्ट सवाल होने वाली प्यारे बच्चों। अगर अभी तक आप लोगों ने इस सेशन को शेयर नहीं किया होगा तो एक बार जम के सभी दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए। चलिए अब हम बात करते हैं, सबसे पहला दिए गए परिपथ में ज्ञात कीजिए ए और बी के मध्य प्रतिरोध। फर्स्ट पोर्शन में ए और बी के मध्य प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए बोला। भाई देखो ए और बी आपका यहां है, ए और बी में आने वाले प्रतिरोध यही है, आर वन, are to और आर थ्री है, और कौन है, आर फोर है। यही चारों को हमको पता करना है। तो भाई देखो ये इधर वाले जो हैं, इधर वाले दोनों श्रेणी में हैं और इधर वाले भी दोनों श्रेणी में हैं, और दोनों श्रेणी, दोनों श्रेणी, ये दोनों श्रेणी हो गए, फिर दोनों मिलकर समांतर में हो जाएंगे। तो ये हम ए और बी के तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे। तो सबसे पहले लिखते हैं फर्स्ट पोर्शन के लिए, तो आर वन व are to श्रेणी क्रम में है। किस क्रम में है प्यारे बच्चों, श्रेणी क्रम में है आर वन और are to. तो आर डैश मान लेते हैं बराबर हो जाएगा R one plus R two. R one की वैल्यू दो कितना है, चार है, कितना है प्यारे बच्चों, चार, और are to की वैल्यू दो है, चार दो कितना आ जाएगा, छह ओम। ठीक, इतनी बात क्लियर हुई। इसी प्रकार आर थ्री, आर थ्री और आर फोर, आर थ्री व आर फोर श्रेणी क्रम में है। किस क्रम में है प्यारे बच्चों, श्रेणी क्रम, श्रेणीय क्रम में है। तो अब बताओ जब ये श्रेणी क्रम में है तो इनका तुल्य प्रतिरोध आर डबल डैश मान लेते हैं, R three plus R four हो जाएगा। और आर थ्री का मान कितना है प्यारे बच्चों, एक है, और आर फोर का मान कितना है, दो, दो एक कितने हो गए, तीन ओम। तो आर डबल डैश की वैल्यू कितनी आ गई प्यारे बच्चों, तीन ओम आ गई। यहां से आर डैश का मान आया, यहां से आर डबल डैश का मान आया। क्या इतनी बातें आपकी क्लियर हुई? अब हमको जो पहला पूछा ए और बी के मध्य प्रतिरोध, तो ज्ञात करते हैं ए व बी के मध्य प्रतिरोध। तो भाई मध्य जो प्रतिरोध निकालना है वो ध्यान से लिखिए प्यारे बच्चों। अब जो ये आर डैश और आर डबल डैश है, ये इतना जो है आर डैश है आपका ना, और इतना आर डबल डैश है, ये दोनों समांतर क्रम में है, दोनों मिलके एक एक तार हो जाएंगे तो दोनों समांतर क्रम में हो जाएंगे प्यारे बच्चों। इस प्रकार एक चित्र हो जाएगा और ये अगला चित्र, तो इस प्रकार हो जाएंगे प्यारे बच्चों समांतर क्रम ना। तो ए, अब समांतर क्रम के लिए तुल्य फार्मूला होता है एक बटे आर, तो हम ए बी लगाएंगे इसलिए क्योंकि ए और बी के मध्य का प्रतिरोध बता रहा है, बराबर हो जाएगा एक बटे आर वन, परंतु यहाँ आर डैश है और यहाँ एक बटे are to मतलब आर डबल डैश, तो वैल्यू रख देते हैं एक बटे छह, एक बटे छह और प्लस एक बटे तीन। आइए अब इनको हल करते हैं प्यारे बच्चों। तो इधर आ जाते हैं धीरे धीरे करके, तो देखिए अब आ जाएगा एक बटे आर ए बी बराबर छह और तीन का लसा लेंगे तो छह ही आएगा, तो मिला जुला के छह के छह हो जाएगा तो एक आ जाएगा, और तीन दूनी छह तो दो आ जाएगा, दो एक तीन, तो तीन बटे छह कैंसिल कर देंगे तो एक बटे दो, एक बटे आर ए बी। प्यारे बच्चों अब आर ए बी ऊपर जाएगा तो वो भी ऊपर जाएगा, तो आर ए बी यानी ए और बी के मध्य का जो प्रतिरोध आएगा वो दो ओम आएगा। ये पहला पोर्शन हल हो गया, ए और बी के मध्य का प्रतिरोध दो ओम आएगा, ये आपका फर्स्ट पोर्शन कंप्लीट होता है। सेकेंड पोर्शन क्या पूछा, परिपथ में प्रवाहित धारा। सेकेंड पोर्शन के लिए परिपथ में प्रवाहित धारा, तो परिपथ में प्रवाहित धारा के लिए मुझे परिपथ की कुल प्रतिरोध ज्ञात करना पड़ेगा। तो परिपथ की पहले कुल प्रतिरोध ज्ञात करते हैं, परिपथ का कुल प्रतिरोध। तो भाई परिपथ का कुल जो प्रतिरोध होगा इतना तो दो ओम के बराबर है, इतना तो दो ओम के बराबर है, और एक इसी में श्रेणी क्रम में और जुड़ा है कौन, ये ये मान लेते हैं भैया आर फाइव, तो आर फाइव हो गया। तो आर ए बी का मान दो है और इसका मान तीन है, दो तीन पांच ओम, यानी परिपथ का कुल प्रतिरोध पांच ओम आया। अब मुझे परिपथ में प्रवाहित धारा ज्ञात करना सेकंड पोर्शन में, तो अब हम आसानी से ज्ञात कर लेंगे प्रवाहित धारा। तो प्रवाहित धारा I equal to होता है V बटे आर। V का मान कितना है प्यारे बच्चों, यहाँ दस है, और R का मान कितना है पांच, कैंसिल कर देंगे तो दो आ जाएगा। I का मान आ गया दो एम्पियर, यानी सेकंड पोर्शन में प्यारे बच्चों आपका जो है दो एम्पियर आएगा। जो जो बॉक्स में मैं बंद कर रहा हूं वही वही आपका उत्तर है, ठीक, सेकंड पोर्शन। अब बात करते हैं प्यारे बच्चों थर्ड पोर्शन। थर्ड पोर्शन में क्या करा, ए और बी के मध्य विभवांतर, ए और बी के मध्य विभवांतर, तो आसानी से ज्ञात करेंगे ए व बी के मध्य विभवांतर। तो भैया ए व बी के मध्य का जो विभवांतर का फार्मूला होता है वो V बराबर I into are होता है। आर के स्थान पे ए बी लगा देंगे क्योंकि ए और बी के मध्य का प्रतिरोध रखना रहेगा। तो बताओ वी ए बी यानी ए और बी के मध्य, तो आई का मान कितना दो और आर का मान, आर ए बी का भी मान आया दो, तो दो दूनी चार। तो ए और बी के मध्य का जो विभवांतर है वो कितना आ जाएगा, चार वोल्ट आ जाएगा। ये आपका थर्ड पोर्शन कंप्लीट होता है। चौथा पोर्शन लास्ट, तीन ओम प्रतिरोध के सिरों पर विभवांतर, मतलब इस पे, तो बिल्कुल हम आसानी से ज्ञात कर लेंगे। तीन ओम प्रतिरोध के सिरों पर विभवांतर, प्रतिरोध के सिरों पर विभवांतर, तो सिरों पर विभवांतर का जो फार्मूला होगा वो कितना होगा, V ना, V बराबर I into are होता है, तो आर फाइव कर देंगे यहाँ पर। तो I का मान दो है, वहां दो एम्पियर आपने निकाला, और आर फाइव का मान कितना तीन, तो तीन दूनी छह, तो आ जाएगा छह वोल्ट। ये वी डैश मान लीजिएगा तो छह वोल्ट आ गया प्यारे बच्चों। इस प्रकार आपका ये जो कंप्लीट सवाल सत्रहवां नंबर है वो आपका कंप्लीट हो जाता है। प्यारे बच्चों देख लीजिएगा, बहुत बार ये प्रश्न पूछा गया है और बहुत ही सरल प्रश्न है, तो आप इसका एक बार अभ्यास जरूर कीजिएगा प्यारे बच्चों। आपने इसका एक स्क्रीनशॉट ले ही लिया होगा। तो उम्मीद है प्यारे बच्चों कि आज की सेशन में मैंने जितने भी सवाल बोर्ड के क्वेश्चन में पूछे गए थे, इसी से रिलेटेड ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आगे पूछेगा भी प्यारे बच्चों। तो आज मैंने उन्हीं सभी सवालों का अध्ययन कराया है। उम्मीद है कि आपको आज की क्लास समझ में भी आई होगा और मैं उम्मीद करता हूं कि आज आपने इस लाइव इस सेशन को आपने शेयर भी सभी दोस्तों के पास जरूर किया होगा प्यारे बच्चों। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत प्यारे बच्चों। और अपना एग्जाम डेट आप लोग को जरूर याद होगा, तो उसी मद्देनजर रखते हुए आप अपनी टॉपिक की तैयारी जरूर कीजिएगा प्यारे बच्चों। तब तक के लिए जय हिंद जय Bharat। Thank you all dear student.